बेस्ट लेक्टप फोटो एडिटिंग के लिए तो यार अगर आप फोटो एडिटिंग सीख रहे हो जग करते हो एंड अगर आपका बज़ेट कम है 40,000 के बज़ेड में आपको लेक्टप लेना जाते हो जिस पर आपने फोटो शॉप यूज करना तो यार ये वीडियो में सब्सक्राइब करना बात करते हैं नमबर फाइब की तो यार सबसे पहले में आपको बता देना चाहते हूं अगर मैं आपको पर सैसर जो और आई थरी भी बताउंगा ना वहार 10th जनुरेशन के साथ एलेवं त जनुरेशन के साथ देखनी को मिलेगा सब्साइब my notebook 14 को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले 2020 में बहुत लोग ने इसको पसंद किया पड़ मैं इसके minus point की भी आप से बात कर लेता हूं minus point की बात करूं आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन इसको upgrade करने का option नहीं मिलता है जो कि सच में minus point आ जाता है तो अगर आपने इस laptop की और जाने आप जा सकते हो इसके display quality बहुत सही है इसका trackpad बहुत सही है and built quality भी आपको बहुत अगरी मिल जाती है मैं my notebook 14 की मैं main specification की बात कर ले तो थोड़ा से deeply आपको बता देता हूं तो डिस्प्ले की बातों को 14 फूल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की एंटीग लिए डिस्प्ले है पर सासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जागी प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात को इंटल-UHD Graphic Card भी मिल जागा आपको MXS 350 2GB के साथ भी Graphic Card देखने को मिल जागा की बात करूं आपको विंटो टैन मिल जाती है बैंटरी की बातों को टैन आवर्स का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्लस आपको 65 वोड का फास चार्जर देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं आपको 41,000 के बढ़र में देखने को मिल जाएका तो यहर में स्पेस्टिकेशन तो मैंने आपको बता दिये अभी मैं आपको यह भी बता देता हूं इसको नबबर 5 पर रखने का सिर्फ यह रीजन है कि आपको जो अप्रग्रेट करने का ऑप्शिन नहीं मिलता जो कि सच में एक मानस पॉइंट आ जाता है तो भी अगर आपने जाना है माई नोट्बूक फोडिंग क्या आप जा सकते हो वैसे लैप्टाप देखा जाए फूरा रोड़ेड मिल जाता है अगर आपको स्टुडेंट हो और कोई भी भी मानस परक्रम भी इसका बैटरी लपसा पाट सब्सक्राइए बात करते हैं क कई भंडे मुन मैं से आते हो अप जा सकते हो एसन की बात करूं लब्टाप बहुत बात बेक्राइग दिग और अगर में मुझे जादा सूट करता है अगर आपने जाना है तो ब्लैक कलर आप भी ट्राइब कर लेना आपको पसंद आने वाला है ठीक है इसमें आपको i3 मिलेगा 10th generation के साथ भी मिल जागा 11th generation के साथ भी मिल जागा मैं आपको कहना जाता हूं अगर आप 41,000 या 42,000 पे कर सकते हो आपको i3 11th generation के साथ मिल जागा लोग जो की लेटेस्ट प्रसाइसर आप बहुत अगरा प्रसाइसर अगर आप में कोई हैवी सॉस्ट्रों यूज करना आप कर सकते हो आपको 8GP RAM मिल जाते है जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो 16GB तक जो कि इसका प्ल 11th generation के साथ मिल जागा storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस अपग्रेड आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाकते ग्राफिक कार्ण की बात करूँ आपको इंटिग्रेटरीड ग्राफिक कार्ण मिल जाते है उप्रेणी से इसने की बात को विंट 10th generation के साथ मिल जागा 11th generation के साथ मिल जागा भाई अगर अपके लिए 11th generation के साथ में जाए आपके लिए best deal हो सकते है for students के लिए अगर आप इंजिमिरिंग करतो उसके बाद कोडिंग करते हो, प्रोग्रामिंग करते हो, फोटो एटिंग करते हो, वीडियो एटिंग करना चाहते हो, तर एंड भी अगर आपने न्मल सेटिंग पी गिमिंग करनी है. आप इन लक्टॉप कर सकते हो बस मैं आपको इतना फिर से कहा देना चाहते हूं जितनी भी आपको रैम मिलते हैं सभी में आपको 8GB RAM मिलेगी लेकिन आप अगर अगर अपकरेट कर सकते हो आपने कर लेगी है जो कि आपके लिए बैस्त दील हो जागी बिकर आपको ग्राफिक अगर मिलता है अगर डाफिक का 2GB मिल जाता है तो मैं आपको रैम करने को कहता ही ना ठीक है तो आप रैम को कर लेना तांकि अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टर यूज़ करना होगा वो नॉर्मली स्मूथ ली चल जाएगा ठीक है अब आगे बात करते है नंबो त्री की नं निदेखने को मिल जाते हैं तो अगर आप अपने लैपटर को करना आप करे करना है और आपको ऌने-ज तो इस laptop का prize आपको 30,000 मतलब 30,000 के बदर में आपको ये laptop देखने को मिल जाता, laptop बहुत ज़्यादा तगड़ा, इस price range में Lenovo हो गया, इस से हो गया, बहुत ज़्यादा सही deal परवाइड करते हैं, customer को, मैं दिल से चाहता हूँ भी, अगर आप, आपका budget सौरी कम है, तो इस laptop को एक बार आप चैकोड जरूर करना, Lenovo IdeaPad Slim 3, Ico मैंने link प्रवाइड किया, आपको description box में देखने को मिल जागा, अभी बात करते हैं, display की तो 15.16 आपको full HD display मिल जाते हैं, जो की 16 refresh rate के साथ आते हैं, processor की बात करूँ, आपको i3 10th generation के साथ में मिल जागा, 11th generation के साथ में मिल जा प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते हैं, graphic card की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाता है, प्रेडी system की बातों को window 10 मिल जाते हैं, प्लस आपको MS Office मिल जागा, 2019 version, battery की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup परवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस मैंने आपको पहले भी बता दिया, 35,000 के बजर में आपको 10th generation मिल जाएगा, and 45,000 के बजर में आपको 11th generation के साथ, Lenovo Ideas Slim 3i देखने को मिल जाएगा, यहार में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको laptop के बता दिया, laptop पूरा तगड़ा, अगर आपने इस क्या हो जाना है, आप नोरी smoothly जा सकते हो तो भी आभी बात करते है, number 2, number 2 भी बात करो, number 2 पर यार मैंने दखिया, Asus VivaBook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करो, सबसे पहले यह 2020 model है, and आपको slim and stylish design देखने को मिल जाते है, इसके color वगरा बहुत ब्यारे आते हैं, भी अगर आपको slim and stylish design चाहिए, आपके लिए यह laptop perfect deal हो सकता है तो इसके main specification की बात कर लेते हैं, display की बात करूँ, आपको 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, processor की बातों को i3 11th generation के साथ मिलेगा, storage की बात करूँ, आपको 8 GB RAM मिल जागी, upper grade आप 16 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बात करूँ, आ आपको 6 to 7 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात को 42,000 के budget में, Asus VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाती है, तो यार main specification में आपको बता दिया, Asus VivoBook Ultra 15 के भी, इसके specification पूरे तगड़े, आपको 3 11th generation के साथ मिल जाता है, जो की latest processor उसके अपर तो कोई भी नहीं देखने को मिलता है, and इसके price range की आपको 41,000 के budget में मिल जागा, but यार, आपको stylish design में मिल जाता है, slim and stylish design है, अगर आपको वो चीज़े matter करती है, आप इसके और जा सकते हो, प्लस अगर आपने पढ़ते हो, पढ़ाते हो, कुछ भी करते हो, कोई heavy software यूज़ करना है, आप normally easily कर सकोगे, बस आप जो RAM है, उसको upgrade कर लेना, आपको आगी बात करते है, number one की बात करो, number one की बात करने से पहले मैं आपको कह देना चाता हूँ भी, अगर आपका budget 45,000 तक हो जाता है, आप इस laptop के और चल जाना, अगर आप मतलो 40,000 ही pay कर सकते हो, तो asus webbook ultra 15 आपके लिए best deal हो सकते है, अगर आप 40,000 भी नहीं pay कर सकते हैं, तो 35,000 के budget में Lenovo IdeaPad Slink 3i, आपके लिए perfect deal हो सकती है, अभी बात करते हैं, लाइक इस से इस पार 5 की तो display की बात करूँ, आपको 14 इंच Full HD Plus display मिल जाए जो की IPS panel display, प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाते है, expandable आप कर सकते हो, प्रोस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाते है, graphic card की बातों को Nvidia G4 MX350 देखने को मिल जाते है, जो की 2 GB graphic card है, operating system की बातों को Windows 10 मिल जाते है, बैंटरी की बातों को 8 hours का बैंटरी live provide कर दे, price की बातों को 45,000 के budget में इस से इस पार 5 देखने को मिल जाएगा, तो यह main specification में आपको ब video acting करने है, gaming करना जाते हो, जागर आपने कोई भी हैवी software यूज़ करना है, programming करते हो, coding करते हो, architecture की study कर रहे हो, उसके बाद भी अगर आपने photo acting करने है, and भी अगर आप engineering student हो, आप सभी के लिए best deal हो सकते है, तो यार, अभी मैंने आपको top 5 laptop बता दिये, जो भी आपके budget में सेट बैटता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपको i3 भी देखने को मिलता है, यार, वो 10th generation जा 11th generation के साथ मिलता है, जो की बहुत ज़्यादा तगड़े है, कोई भी issue, problem नहीं आने वाली, सभी के link मैंने परवाइड किया, आपको description box में देखने को मिल जाएंगे, तो कि ये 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 पास कि बहकंगे हो, व conversation, कैसी में जाएंगे है, कि अ communist कि ये देखने को मिलता है, गो एंगे है, बहुत वाली, सकत भास कि दशता है, इसनु CBast क बहस भी कर तो सकते हैं, जबाजऒे हैं इसक्तों सissant है, अग बहँ हो जया है।